कि आप लोग आमश्यार कि आप लोग जोंब बहुत ही अमेजिंग होगे सो आज का यह वीडियो है इसके अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि एड़सन्स का एप्रूवल के लिए आपके पास में क्या गाइड लाइन्स वगरा हैं क्या करना चाहिए कब आपके पाउस में कहीं पर भी कोई ऐसी गाइडलाइन नहीं है या इतना आपके पास परिक को भी को इसे वागयों क्योंग थरो तो यहां पर मैं बता दूं कि मैंने पाँज ने कांच यह ने के बाद भी मेंको 24 hours के अंदर approval adsense का मिल गया था तो मेरे experience के उपर मैं बात करूँ तो मैं अब तक almost 7-8 मेरी खुद की official website उनके उपर में approval ले चुका हूँ, adsense का और generally मुझे जब भी मैं apply करता हूँ तो 24-36 गंटे के बीच बीच में मेरा approval जो हो जाता है, recently मेरी एक website पर मैंने एक मेना पहले approval लिया है adsense का, वहाँ पर मात्र मुझे 10 गंटे भी नहीं लगे, उससे पहले ही मुझे उस website के लिए, हाला कि वो नई website थी, नया domain था, सब कुछ नया था, उसके बाद भी कोई traffic नहीं था उसके बाब जुद भी मुझे जो है, 8 से 10 गंटे के बीच में ही वापस reply आ गया था कि आपका adsense approval जो है, वो हो चुका है तो guys मेरे अगर experience की बात करूँ, तो मैं तो सिरफ अब तक जो पिछले 4-5 साल से जो मैं काम कर रहा हूं इस digital के अंदर तो मुझे तो अब तक यही समझ में आया है, कि अगर आपके पास में आपको adsense approval लेना है तो आपके पास में बहुत ही specific जो चीजे है, मैंने अपने experience के बात में बात कर रहा हूं कि मैंने यही चीजे absorb करी है कि अगर आपका कोई content है, पहला चीज वो content आपका खुद का होना चाहिए, यह पहली requirement है दूसरी requirement है कि जो भी आप blog बनाएं, उसकी जो theme है, वो काफी user friendly होनी चाहिए अगर user friendly नहीं है, तो वहाँ पे एक complications जो है, वो बन सकते है, जहाँ पे आपका delay हो सकता है, reject हो सकता है और तीसरी चीज जो कि सबसे important है, आपके blog post के अंदर, terms and condition, privacy policy जैसे जो important legal जो pages है, वो होना जरूरी है और यही गलती बहुत लोग करते हैं, अपनी website के अंदर, जो है privacy, disclaimer और जो आपके terms and condition वाले जो pages है, वो नहीं डालते नहीं डालने की वज़े से जो है कि आपके जो adsense approval होने है, वो आपका या तो delay हो जाता है, या फिर जो है, वो reject कर दिया जाता है तो अगर आप जो पहले से blog को पूरा अच्छे से perfectly user friendly theme लेके चल रहे हैं, वो कोई भी हो सकती है आपकी, और जो है आपका जो articles हैं, वो आप जरूरी नहीं की बहुत जादा लिखें, लेकिन मेरे recommendation यह है कि 5 से 10 भी हैं, लेकिन अगर आपने जो भी article लिखा है, बहुत अच user friendly आपका content होना चाहिए, तो और साथी साथ आपका जो terms and conditions, disclaimer और जो privacy policy जैसे जो pages हैं, अगर आप उनको पहले update कर लेते हैं, और उसके बाद में आप जो है, जैसे आपने यह सब update कर लिया, उसके बाद में मैं सरफ इतना है recommend करूँगा कि minimum 7 to 10 days तक जो है, आप अपने blog post को जिस भी website पर आप approval लेना चाहते हैं, वो website को आप promote करें, social media के जरीए या किसी भी जरीए, ताकि आपके पास उस particular blog के उपर पर कुछ जादा नहीं, तो कुछ जो है, आपके वास में traffic आना start हो जाए, indexing करवादे हैं, उसको आप webmaster tool के अंदर add कर दें, so that कि आपका जो indexing है वो start हो जाए, इसके बाद सिरफ एक ही चीज़ पर आपको rejection मिलेगा, अगर आपका कोई ऐसी website है, जहां पर आपके ब्लॉग जैसे कोई knowledge नहीं मिल रहा आपकी website पर आके, user को जो है कुछ आपके business के बारे में information, बहुत लोग जो है अपने इस तरह की website बनाते हैं, उस पर approval लेने की कोशिश करते हैं, वहां पर approval आपको नहीं मिल सकता है, आपका rejection ज़्यादा होने के chances है, मिल भी सकता है, और नहीं भी मिलने के chances ज़्यादा होते हैं उसके अंदर, लेकिन अगर आपका blog है, और आपने ये जो मैने guideline बताई, आपको ये अगर आप follow करते हैं, और minimum 15 15 दिन के बाद में आज domain बुक करा और ये सब काम आपने पहले जो theme प्लस content डालने का आपने माली जए 7-8 दिन के अंदर काम complete कर लिया, terms and conditions वगरा सब update कर दिया, उसके बाद contact us page बहुत important होता, contact us page जो है, उसमें आपके पास में form होना चाहिए, प्लस आपका address होना चाहिए, so that की legal चीजें लगें, वो अगर आपके पास में है इतना और उसके बाद में 10 आप एक 7-8 दिन उसका promotion कर लें, so that की कुछ footfall आपके website पे आजाए, blog पे आजाए, उसके बाद अगर आप apply करते हैं, तो मैं ये मानता हूँ कि आपका जो approval है, वो होने के chances बढ़ जाते हैं, अ लेकिन अगर आपने पहले से कभी approval लिया हुआ है, तो आपको थोड़ा जल्दी chances हो जाते हैं, जैसे जैसे आप पुरानी होते जाते हैं, आपके बास में multiple adsense approval होते हैं, तो आपको chances ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, कि आप एक ही adsense के अंदर multiple websites को जो है उसमें integrate बगरा क सकते हैं, approval ले सकते हैं, तो यह मेरे experience के base के उपर मैंने आप लोगों को पूरा guideline दी है, तो अगर आपको यह पूरा content अच्छा लगा है, तो like करें, share करें, और अगर आप नए है मेरे channel पे, तो जल्दी से नीचे side पे subscribe का button दबाते हैं, और साथी साथ बेल का icon दबाते हैं, फिर मिलता हूँ एक और नहीं, amazing video के साथ, till then stay safe, goodbye.